हेलो गाईज, वेल्कम टू दा सेशन, आज हम बात करेंगे स्टेट PCS के GS MCQ स्पार्ट 24 की इसका पहला क्यूशन है, विश्व ओस्ट्री पॉरियोसिस दिवस कब मनाया जाता है? ओप्शन है 20 अक्तुबर, 21 अक्तुबर, 23 अक्तुबर, 22 अक्तुबर इसका अंसर है 20 अक्तुबर प्रतिवर्स 20 अक्तुबर को विश्व ओस्ट्री योरोपिसिस दिवस के रूप में मनाया जाता है यह दिवस ओस्ट्री पॉरियोसिस के रूप थाम, नीदान और उपचार के लिए वैश्विक जागरुकता के प्रैसार के प्रेती समर्पित है उत्तर परदेश राज्य जैवुर्जा नीती 2022 के संदर्व में निमलिखित कत्नों में से कौन सा सही नहीं है 27 सितंबर 2022 को उत्तर परदेश मंत्री मंडल ने इस नीती को स्विक्रिती परदान की इस नीती से परदेश में 55 करोड रुपे का निवेश प्राप्त होगा इस नीती के तहट पांच वर्ष में स्थापित होने वाली जैवुर्जा पर योजनाओं को भारत सरकार की नीती योजना के अतिरिक्त उत्तपादन और पर प्रोत्साहन परदान किया जाएगा इस नीती के अंत्रगत अब 6 आपोर्ती श्रंखला का विकास करते हुए परती एक ब्लोक में एक बायो प्लांट की स्थापना की जाएगी इसका आणसर है D उत्तर परदेश राजी जै वर्जा नीती 2022 के अंत्रगत अब शिस्ट आपूर्ति श्रंखला का विकास करते हुए परति एक तहसील में नैकी ब्लोक में एक बायो प्लांट की स्थापना की जाएगी हाल ही में बाधवकर टाइगर रिजर्ब में खोजे गए प्राचीन पुरातात्वीक अफशेसों के संबंध में निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए कल्चुरी काल के 26 प्राचीन मंदीर अफशेस खोजे गए हैं 26 गुफाई खोजी गए हैं जिन में से अधिकांशते बोध धर्म से संबंधित हैं खोज में 24 ब्राहमी शिरालेक मिले हैं दो मठ एवं दो स्तूप पाए गए हैं उप्युक्त कतनों में से कौन सा सही है इसमें बताना है चारों में से कौन सा सही है इसका राइट आंसर है डी इसमें चारों ही ओप्शन सही है हाल ही में भारती प्रातात्व सन्वेक्षण A.S.I. ने मध्धी परदेश के वादबगर टाइगर रिजर्ब में कई अधभुत प्रातात्विक अफशेसों की खोच की है इन अफशेसों में कल्चुरी काल के 26 प्राचीन मंदिर, अफशेस 26 कुफाय, ज्यादतर बहुत धर्म से सम्बंदित, दो मठ, दो इस्तूफ, 24 ब्रामेली श्लालेक, 46 मूर्तियां, जिनमें 12 मूर्तियां सबसे बड़ी हैं, 20 बिर्खरे हुए अफशेस एवं 19 जलसन रचनाय भारत के संदर्व में हाइवी और कुई शब्द निमलिखित में से सम्बंदित है, इसमें बताना है भारत के संदर्व में हाइवी हो और कुई शब्द निमलिखित में से किस सम्बंदित है, ओप्शन है उत्तर पश्मी, भारत के नियत्य तूप, वाध्य यंत्र, इतिहासिक गुफा चित्र जनजाती भासाएं इसका अंसर है जनजाती भासाएं ओडिशा का राज्ये में रहने वाले आदिवासियों की विशाल आबादी के कारण भारत में अदुवित्य स्थान है ओडिशा में 62 आदिवासी समुदाय रहते हैं जो ओडिशा की कुल आबादी का 22.8 परतिशत है हाई भी हो और कुई ओडिशा की जनजाती भासाएं हैं हाल ही में चर्चा में रहे पंडित शिफकुमार शर्मा किस से सम्मंदित थे? ओप्शन है संतूर वादन, बासूरी वादन, कवीता लेखन, कथ्यक नरत्ये ओप्शन है, इसका राइट ओप्शन होगा संतूर वादन देश के मश्हूर संतूर वादन पंडित शिफकुमार शर्मा का 10 माई 2022 को निधन हो गया वे 84 वर्सके थे, भारत की महान शास्त्रिये संगीत परंपरा में संतूर एक अभिंग अंग है लेकिन इस लोग वाद्ययंत्र को शास्त्रिये परंपरा की एक एहम वाद्य के रूप में इस्थापित करने का श्रे पंडित शिफकुमार शर्मा को जाता है अप्शन है विनोद राय, शुनील गवासकर, शौरब गांगुली, शसांक मनोहर इसका आंसर है विनोद राय अप्शन है तुगलक सयद लोदी, खेलजी गुलाम, तुगलक सयद लोदी, गुलाम, खेलजी तुगलक सयद लोदी इसका राय आंसर है सि, गुलाम, खेलजी, तुगलक सयद लोदी, गुलाम, खेलजी, तुगलक सयद लोदी दिल्ली के सल्तनत के वन्शो का सही कलानुकरम है संसार का सबसे बड़ा रेतिला मरुस्थल, रबल खाली कहां अविस्तित है इसमें पूछा गया है संसार का सबसे बड़ा रेतिला मरुस्थल, रबल खाली कहां अविस्तित है आप्शन है चीन, तुर्की, इरान, सहुदी अरब इसका आंसर है सुदी अरब संसार का सबसे बड़ा रेतिला मरुस्थल, रबल खाली सुदी अरब में अविस्तित है वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज सूपर कम्प्यूटर, फुगाकू, किस देश का है आप्शन है जापान, दच्छन कोरिया, चीन, अमेरिका इसका सही आंसर होगा जापान वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज सूपर कम्प्यूटर, फुगाकू, जपान का है सुभाच चंदरबोट के राजनितिक गुरु कोन थे इसमें बताना है सुभाच चंदरबोट के राजनितिक गुरु कोन थे उप्षन है महात्मा गांदी, चिरंजन दास, चितरंजन दास, गोपाल क्रस्न गोखले, बाल गंगधर तिलक इसका अंसर है चितरंजन दास सुभाचंद्र वोस के राजनितिक गुरू चितरंजन दास थे जबकि स्वामी विवेकानन्द अध्यात्मिक गुरू थे लता मंगेशकर जी को भारत रत्मिक से किस वर्ष सम्मानित किया गया था उप्षन है 2001, 2009, 2011, 2021 इसका राइट आंसर है 2001 वर्ष 2001 में लता मंगेशकर जी को भारत के सर्वोच नागरिक सम्मान भारत रत्म से सम्मानित किया गया था विश्व विध्याले अनुदान आयोग UGC के संदर्व में निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए यहें एक स्व्यातत संगठन है इसका प्रधान कारयले नई दिल्ली में इस्तित है उप्युक्त कत्नों में से कौन सा सही है इन दोनों में बताना है कौन-कौन से सही है इसका अंसर है C पहला और दूसरा दोनों सही है 28 दिसंबर 2053 को तत कालीन शिक्सा मंत्री मोलाना अब्दुलकलाम आजाद ने ओपचारिक तोर पर विश्विध्याले अनुदान आयोग की नीव रखी दी विश्विध्याले अनुदान आयोग विश्विध्याले शिक्सा के मापडंडों के समविन्य निर्धारण औन अनुरक्षन हेतु 1956 में संसत की अधिनियम द्वारा इस्थापित एक स्व्यातत संगठन है इसका परधान कारेले नई दिली में इस्तित है परधान मंत्री फसल वीमा योजना के सम्मंध में निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए इसका सुभारम वर्स 2016 में किया गया इसने राष्टे क्रिशी वीमा योजना NAIS और शंसोधित राष्टे क्रिशी वीमा योजना MNAIS को प्रति स्थापित किया है इसका अंसर है C. पहला और दूसरा इसमें भी दोनों सही है इसका सुभारम वर्स 2016 में किया गया जिसे क्रिशी और किसान कल्यार मंत्राले द्वारा संचालित किया जा रहा है इसने राष्टे क्रिशी वीमा योजना NAIS और शंसोधित राष्टे क्रिशी वीमा योजना MNAIS को प्रति स्थापित किया है यदि आप घड़ियाल को उनके प्राथमिक आवास में देखना चाहते हैं तो नीमली खित में से किस इस्थान पर जाना सबसे सही है आप्शन है भितर कनीकास, मैगनोग, चम्बल नदी, फुली कट जील, तिपोर वील इसका अंसर है चम्बल नदी घड़ियाल जिसे कभी-कभी गेवियल भी कहा जाता है एक परकार का एशियाई मगरमच है, जो लंबे पतले थूतन के कारण अलग आकरती का होता है मगरमच सरिस्रपो का एक समू है, जिसमें मगरमच घड़ियाल, केमन, आदी शामिल है विथ्य परवत के उतरी ढालानों से चम्बल नदी को घड़ियाल के प्राथमिक आवास के रूप में जाना जाता है इसरो द्वारा आरम भारत करशी उपगरे, कारेकरम के अंतरगत, भारत की पूरे करशी छेत्र को कवर करने के लिए कम से कम कितने उपगरों की अवशक्ता होगी ओप्शन है दो, तीन, चार, साथ इसका अंसर है दो इसरो द्वारा आरम भारत करशी उपगरे, कारेकरम करेसी छेत्र को समर्पित है यह करेसी सम्मंधी कतिवीधियों, कीट नाशकों, सिच्चाई, पसल आकडों, सुखे के आकडों आधिका विस्तार करेगा देश के पूरे करेसी छेत्र को कवर करने के लिए नियुनतम दो उपगरहों की आवशक्ता होगी विश्व वन्यजीव कोज द्वारा प्रकाशित लीविंग प्लेनेट रिपोर्ट के अनुसार पिछले पचास वर्सों में मोनिटर की गई वन्यजीव आवादी में कितने प्रतीशत की गिरावट आई है आप्शन है 69, 65, 69, 72 इसका आंसर है 69 विश्व वन्यजीव कोज डबलु डबलु एफ द्वारा प्रकाशित लीविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2022 के अनुसार वर्स 1970 से 2018 के बीच पिछले पचास वर्सों में मोनिटर की गई बन्यजीव आवादी, इस्तंधार्यो, उभरचर, मचली, सरिस्रप सहित में 79 प्रतेशत की गिरावट आई है हाल ही में अंतराष्टे आपराधिक पुलिस संगठन, इंटर्पोल की नपवी महासवा का आयोजन भारत की किस सहर में हुआ? अप्शन है एहमतबाद, दिल्ली, हैदरबाद, आगरा इसका आंसर है बी, दिल्ली में भारत अंतराष्टे आपराधिक पुलिस संगठन, इंटर्पोल की नपवी महासवा की मेजबानी कर रहा है यह महासवा 18-21 अक्तुबर 2022 के दिल्ली, 22 तक दिल्ली में आयोजित की जाएगी पी-एम डिवाइन जो हाल ही में चर्चा में रहा भारत के किस छेतर के विकास से सम्मंदित है आप्शन है पुर्वत्तर छेतर, तटिये छेतर, मरुस्थलिये छेतर, बाढ़ गरस्त छेतर इसका राइट आंसर है पुर्वत्तर छेतर हाल ही में केंद्रिये मंत्री मंडल ने एक नई योजना पुर्वत्तर छेतर हेतू परधान मंत्री विकास पहल पी-एम डिवाइन को मनजूरी दी पुर्वत्तर छेतर एनी आर में विकास अंतराल को दूर करने के लिए कैंद्रिय बजट 2022-23 पे पी-म डिवाइन की घुशना की गई थी हाल ही में किसे भारत के पचासवे मुख्य न्याइधिर सी जे आई के रूप में नियुक्त किया गया है आप्शन है न्याइमूर्ति एस अब्दुल नजीर न्याइमूर्ति अजे रस्तोगी न्याइमूर्ति तिनेश महाश्वरी न्याइमूर्ति धंजे यश्वंतन चंदरचुल इसका आणसर है D. न्याइमूर्ति धंजे यश्वंतन चंदरचुल चंद्रचुन मौलिक अधिकारों के संडक्षन के लिए रिट याचे का किसमे दायर की जा सकती है इसमें बताना है कौनसे नियालों में दायर की जा सकती है उप्शन है उच्टम नियाले, उच्छ नियाले, जिला नियाले, सात्र नियाले इसमें बताना है किसके द्वारा की जाती है इसका अंसर है ए पहला और दूसरा उच्टम नियाले और उच्ट नियाले के द्वारा रियाचिकर दैर की जाती है भारती संबिधान द्वारा सर्वोच नियाले और उच नियाले को मोलिक अधिकारों के रक्षा करने के लिए लेक निर्देश तथा आदेश जारी करने का अधिकार है सरवोच नियाले अनुछेद 32 के तहट एवं उच नियाले अनुछेद 226 के तहट रिट जारी कर सकते हैं ठैंक यू सो मच